हेलो मैं वेलकम करती हूँ आप सब का अपने चैनल जीवन ब्यूटी टिप्स में आज की वीडियो बहुत इंटरस्टिंग होने वाली है आज मैं आपके सब शेयर करने वाली हूँ वैसलीन हैक्स की आप वैसलीन को कब और कैसे यूज कर सकते हैं आप देख सकते हैं जी कमाल मेरे फेस पर वैसलीन का है ना कि फाउंडेशन जा फिर प्राइमर का मेरा फेस पर मैंने अभी अभी वैसलीन लगाई है और आप देख सकते हैं कि मेरी स्किन इतनी सोफ और ग्लोइंग नजर आ रही है तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो नीचे लाइक का बटन में प्लीज उसे जुरूर प्रेस कर दे और मेरी इस वीडियो को अपनी फैमली और फ्रेंड के साथ जुरूर शियर भी करना तो आओ आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप वैसलीन को कब और कैसे कैसे इस्तमाल कर सकते हैं जिससे कि आपी स्किन एकदम से सोफ और हाइडरेट रहेगी तो हमारा फर्स्ट हैक है वैसलीन फोर डाक सरकल्स जिनकी आँखों के नीचे काली घेरी हो जाते हैं आप उसको कैसे रिमूव कर सकते हो विदिन ट्री डेस आप देख लीजिए आपको इसके लिए क्या करना है पक सरकल्स रिमूव करने की क्रीम बनाने के लिए आपको चाहिए वन टेबल स्पून वैसलीन आप एक चमबच इसमें वैसलीन लीजिए और नेक्स्ट आपको इसमें एड करना है वन टेबल स्पून अलोवीरा जैल और नेक्स्ट आपको एक विटामिन E ओल कैपसूल लेन इसका ओईल सारा इसमें एग कर दीजिए और इस मिक्चर को अच्छी तरह से मिक्स मिक्स कर लीजिए आपको इसे तब तक मिक्स करना है जब तक कि यह एक सिरम की फॉर्म में ना आ जाए फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मिक्स करने के बाद आपको यह कितनी क्रीमी फॉर्म क्या आपने मेरे चैनल को सिस्क्राइब कर दिया है आपके सिस्क्राइब का बटन रेड है जा फिर ग्रे अगर रेड है तो उसे क्लिक करके ग्रे में कनवर्ट कर दीजिए और मेरे चैनल को सिस्क्राइब कर लीजिए आप देख सकते हैं कि कितना प्यारा ये सिरम बनके रेड अप्लाई करने के बाद आप 3-4 मिनिट इसकी मसाज कीजिए चाहें आपके डार्क सर्कल्स अभी हुए हैं जा फिर बहुत ही ज्यादा पुराने हैं अगर आप बिली रात को सोने से पहले इस क्रीम से अपने अंडर आइस की मसाज करेंगे तो आपकी आइस के डार्क सर्कल्स एकदम से गाइब हो जाएंगे आपको इसका 100% रिजल्ट मिलने वाला है तो फ्रेंड्स आप इस क्रीम को बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं आप इसे बनाकर 1-2 मन तक स्टोर करके अराम से रख सकते हैं आप डेली रात को सोने से पहले इस तरह इस क्रीम को लगा लीजिए और 2 से चार मिनट मसाज कीजिए और फिर सो जाएं आप देखेंगे कि आपके डाक सरकल्स धीरे धीरे गाइब होना स्टार्ट हो गए हैं तो अब बारी आती है हमारे सेकंड है की सेकंड है क्या है वह वैसलीन पार मेकप रिमोवर जी हां आप वैसलीन की हैल्प से मेकप भी रि दिखा रही हूं आपको आपको इस तरह से इपने मेकप पर थोड़ी सी वैसलीन लेनी है और इस तरह से अपलाई कर लेनी है फिर आप किसी कॉटन की हैल्प से इसे रिमोव कर दीजिए आप देख सकते हैं कि कितनी अमेजिंग तरीके से आपका मेकप रिमोव हो जाएगा अब आप जब भी किसी पार्टी फंक्शन से आए तो आप इस तरह वैसलीन की हैल्प से अपने पूरे फेस का मेकप रिमोव कर सकते हैं फ्रेंड्स जे अमेजिंग ट्रिक है और बिलकुल नैचरल है अब बारी आती है हमारे थर्ड हैकी कि आपको एंटी एजिंग सिर्म कै अगर आप कि स्केन पर रिंकल्स आना स्टार्ट हो गए हैं चेहरे पर दाग धब्या गए हैं तो आप यह सिर्म बना कर जूरू ट्राइब करें इस एंटी एजिंग सिर्म को बनाने के लिए आपको चाहिए वन टेबल स्पून अलोवीरा जैल और आप इसमें हाफ लेमन का जूस एड़ कर दीजिए नेक्स्ट आपको चाहिए वन टेबल स्पून के क्रीव वैसलीन आप एक चमच इसमें वैसलीन एड़ कर दीजिए और अच्छी तरह से इस सिर्म को कर लीजिए मिक्स आपको इसे मिक्स तब तक करना है जब तक कि यह एक क्रीमी फोम में सिर्म की तरह बनकर रेड़ी ना हो जाए आप अगर चाहते हैं कि आपकी स्किन पर कोई भी दाग धबर ना रहे तो आप इसमें टू विटामिन ए के कैपसूल एड़ कर लीजिए यह ऑप्शनल है अगर आपकी स्किन बहुत ही ज्यादा ऑईली है तो आप इसे स्किप भी कर सकते है अगर आपकी स्किन ब्राइजा नॉर्मल है तो आप इसे जरूर जरूर एड़ कीजिए विटामिन ए ओयल हमारी स्किन के लिए बहुती ज्यादा बेनिफीशल होता है यह सिरम लगाने से अगर आपकी स्किन कहीं से जल गई है आपकी स्किन पर जाया है चाफिर पिमपल्स क जाएगा जैसे कि छोटे बच्चों की स्किन होती है एकदम से शाइनी शाइनी और एकदम से सौफ्ट वैसी स्किन आपकी हो जाएगी अब आपको इस क्रीम को अपलाई कैसे करना है आप वह देख लीजिए आपको थोड़ी सी क्रीम लेनी है और इस तरह से डोट करकर अप अपने पूरे फेस पर अपलाई कर लिजिए यहां पर भी मैं आपको एक टिप देने वाली हूं कि आप जब भी क्रीम जाफिर ओल अपने फेस पर अपलाई करते हो तो इस तरह से पहले डोट-डोट करकर उसे लगा ले इस तरह से आपकी क्रीम की वेस्टेज नहीं होती औ और आपको इसका अच्छा रजल्ट भी मिलता है आपको इस तरह से क्रीम लगाने के बाद अब आप करेंगे इसकी दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से मसाज आप देख सकते हैं मैं वीडियो में आपको स्टेप दिखा रही हूँ कि आप किन किन स्टेप को फोलो करके ये फेस मसाज कर सकते हो इस massage को करने से आपकी skin uplift होगी आपकी skin पर जितने भी wrinkles हैं वो सारे remove होगे और आपकी skin एकदम से young होगी Friends, हर कोई चाहता है कि उसकी skin एकदम से fair, बेदाग और young हो अगर आप इस serum को daily apply करोगे तो आपकी skin बिल्कुल इसी तरह हो जाएगी आप देख सकते हैं मेरे face पर मैंने अभी अभी आपको ये cream apply करके दिखाई है कि मेरा face कितना glow कर रहा है मैं बिल्कुल close से आपको अपना face दिखा रही हूँ तो अब बारी आते हैं hack number 4 की कि आपको vaseline को use करके कैसे आप अपने हाथों को glowing and smooth बना सकते हो friends आपको थोड़ी सी मातरा में vaseline को लेना है और अपने दोनों हाथों पर इस तरह से apply कर देना है अगर आप daily रात को सोने से पहले अपने हाथों पर भी अपने face की तरह vaseline को apply करते हो तो आपको इसका amazing result मिलने वाला है कोई भी cream, market से आप चाहे महगी से महगी ले लो आपको इतना चरजर्ड नहीं देगी जितनी की ये vaseline देने वाली है डोनों हाथों पर vaseline apply करने के बाद आपको इस तरह से एक दूसरे के उपर हाथ को रख कर इस तरह से गिसना है जाने की आपको अपने हाथों को गर्मेश देनी है अगर आपके हाथों पर जुडिया आना स्टार्ट हो गई है आपके हाथ बूड़े दिखाई दे रहे हैं अगर आप इस तरह से vaseline लगा कर उसकी इस तरह से massage करोगे जो tip में आपको दे रही हूँ तो आप देखोगे कि 3 से 4 मिट दिन के अंदर ही आपके हाथों में कितना ज़्यादा अंतर दिखाई दिया है अब मैंने vaseline को अपने हाथों पर भी apply कर लिया है आप देख सकते हैं वीडियो में कि मेरा हाथ भी कितना soft दिखाई दे रहा है अब बारियाती है hack number 5 की आप अपने चहरे और हाथों के तरह अपने lips को भी vaseline यूज करके pink बना सकते हो जी हाँ अगर आप डिल्ली अपने lips पर vaseline को apply करोगे तो आपके lips एकदम से baby soft and बिल्कुल natural pink हो जाएंगे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मैंने lips पर कुछ भी apply नहीं किया था मैं जस्ट आपको यहाँ पर vaseline apply करके दिखा रही हूँ आप देख सकते हैं कि vaseline लगाने से ही मेरे lips कितने shine करने start हो गए हैं कितने pink pink दिखाई दे रहे हैं अगर आप डेली रात को सोने से पहले vaseline को भी अपने lips पर इस तरह से apply करोगे तो आपके lips natural pink हो जाएंगे अगर आपके lips कटे-फटे हैं सर्दी की वज़ा से फट रहे हैं तो आप डेली इस तरह से vaseline को apply कीजिए result आपके सामने है कि कितने shiny lips दिखाई दिन है vaseline apply करने के बाद अगर आपको ये वीडियो थोड़ी से भी useful लगी हो तो please इस वीडियो को like कीजिए नीचे like का button है उसे जुरूर press कर दे और अगर आपने अभी तक भी मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो उसे जुरूर subscribe कर ले और भी useful वीडियो देखने के लिए और नीचे comment box में comment करकर अगर आपको कोई question है तो आप पूर सकते हैं मैं उसका reply जुरूर दूँगी तो friends आपको वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी हो तो एक like तो बनता है ना लाइक जुरूर कीजिए और मिलती है मेरी next वीडियो में तब तक अपना खयार रखे टेक क्यर बाबाई